Hello guys, welcome to foodie cooking recipe. आज हम बनाएँगे kache chawal से बहुत ही crispy और testy nashta, बिल्कुल कम ऑयल में और कम ही सामान में घर पर बेसिक चीज़ों से ही आज बनाकर इसे तैयार करेंगे और इतना testy बनता है खाने में। तो चलिए इसे बनाना हम स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। ये मैंने लिया मिक्सी का जार, इसमें थोड़े से मैंने मटर डाले हैं, बिल्कुल थोड़े से, दो हरी मिर्ची और थोड़ा सा मैंने दो अदरक के टुकड़े लिए हैं। इन्हें मैंने दरदरा सा पीस लिया है। देखिए हमारा ये मसाला तैयार हो गया है। अब एक बाउल में मैंने लिए हैं चावल का आटा। ये मैं दो, तीन, चार और पाँच, पाँच चम्मच मैंने चावल का आटा ले लिया है। जो मिक्सी में मैंने ये मसाला पीसा है इसे भी मैंने इसके अंदर डाल दिया है। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसका अब एक घोल तैयार करेंगे। थोड़ा थोड़ा सा पानी डालेंगे हम इसके अंदर। इसी तरह से एक बैटर तैयार करेंगे, स्मूथ बैटर इसका हम तैयार कर लेंगे। देख सकते हैं आप, थोड़ी सी मैंने डाल दी है चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा नमक, साथ ही मैं डालूँगी जीरा पाउडर। स्वाद अनुसार आप इसके अंदर डालेंगे, इससे ज़्यादा मैं इसके अंदर और कुछ ऐड नहीं करूँगी। साथ में डाल दूँगी धनिया की पत्ती। ये फ्रेश धनिया है, धोकर मैंने काट लिया था, इसके अंदर मैंने डाल दिया है। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से मिक्स करेंगे हम। जो बैटर है हमारा थोड़ा का, काफ़ी थिक है, इसे हल्का सा और पानी डालकर मैंने थोड़ा सा इसे पतला बना लिया है। देखिए ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब एक एक चम्मच हम लेकर देखिए बैटर बहुत अच्छा हमारा तैयार हो गया है। एक चम्मच की सहायता से इसे हम डालेंगे और इसे हल्का सा फैला देंगे। बिल्कुल ये टिक्की की शेप में बन जाएगा। कोई भी हम मेज़रमेंट कर लें, कोई भी स्पून, उसी शेप में हम इसे बनाते रहेंगे। देखिए यह हल्का हल्का सा फ्राई होने लग गया है। गैस की फ्लेम को हमें मीडियम टू लो रखना है, हाई फ्लेम पर इसे नहीं हमें पकाना। ये देखिए इस तरह से फ्राई अच्छी तरह से हो जाएगा तब हम इसे पलटेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है। इसे एक साइड से हम पलट देंगे। देखिए सभी को अच्छी तरह से हम पलट देंगे। अब दूसरी साइड पर हम इसे सिकने के लिए रख देंगे। देखिए बिल्कुल कम ऑयल में हम इसे डीप फ्राई नहीं करेंगे, बिल्कुल कम ऑयल में बनकर ये तैयार हो जाता है और खाने में इतना testy है कि बच्चों के लंच बॉक्स में आप बनाकर दे सकते हैं बच्चों को। घर में कोई मेहमान आ जाए तब भी ये झटपट बनकर ये तैयार हो जाता है। और घर की बिल्कुल बेसिक चीज़ों से ही हमने इसे बनाकर तैयार किया है। देखिए ये हमारी सारी मैंने तैयार कर कर ली हैं बनाकर। सारे स्नैक्स हमारे तैयार हो चुके हैं। थोड़ी सी हम सॉस डालेंगे इसके अंदर, टमाटो सॉस। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करिए। लेकर आएँगे और नई तरह, इसी तरह की नई नई रेसिपीज़। तब तक देखते रहिए foodie cooking recipe. Bye bye.